Hello students, welcome to my youtubechannel Shz classes। तो आज इस वीडियो में हम जो class12th की Unit-8 है D and F block elements, उसका क्वेश्चन 4 देखेंगे। इससे पहले वाले जो इसके 3 क्वेश्चन हैं वो वन बाय वन हमने डिस्कस कर लिए हैं, आप चाहें तो चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है, to what extent do the electronic configuration decide the stability of oxidation state in the first series of transition element. हमें लेनी है फर्स्ट सीरीज ट्रांजिशन एलिमेंट्स की, और उसमें हमें क्या बताना है कि जो उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो कैसे डिसाइड करेगा कि उसकी जो स्टेबिलिटी है कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट पे है। क्या कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे हमें बताएगा कि which oxidation state is stable, कि कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेबल है किसी भी एलिमेंट की, तो वो हमें बताएगा कॉन्फ़िगरेशन। तो इस क्वेश्चन में हमें पूछा गया है ये, हमें बताना है एग्जाम्पल्स के साथ। अब देखो इसमें क्या होगा, हमने पहले भी देखा है कि जब भी अपना कॉन्फ़िगरेशन होगा वो हाफ फील्ड या कम्प्लीटली फील्ड की साइड जाएगा तो जो भी उसकी स्टेबिलिटी है वो बढ़ जाती है। तो यहाँ से हम क्या लिखेंगे कि the first series of transition elements, वो ऑक्सीडेशन स्टेट जो कि क्या करे हाफ फील्ड या कंप्लीटली हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन बनाएगी वो स्टेबल होगी। The oxidation state states which leads to exactly half filled, या तो एग्जैक्टली हाफ फील्ड हो और completely filled d orbitals are more stable. तो वो ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेबल होगी जिसमें क्या हो, एलिमेंट या तो हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन एक्वायर कर ले या तो कम्प्लीटली फील्ड कॉन्फ़िगरेशन को एक्वायर कर ले। अब इसके एग्जाम्पल देखते हैं हम। देखो जैसे हमने मैग्नीज लिखा एम एन, इसका एटॉमिक नंबर होता है 25 और इसका कॉन्फ़िगरेशन होता है आर्गन 18, तो इसके लिए आया four S two three D five. तो इसको जब हम एम एन टू प्लस में लेते हैं तो एम एन टू प्लस में क्या हो जाएगा, इसके दो इलेक्ट्रॉन चले गए तो यहाँ पे बचेगा थ्री डी फाइव, और ये कॉन्फ़िगरेशन होता है अपना क्या, 1 2 3 4 5, हाँ 1 2 3 4 5, एक में दो लिख दिए 5, ठीक है। और ये क्या है अपना एग्जैक्टली हाफ फील्ड, तो ये है अपना स्टेबल, ठीक है। जैसे हम एफ ई के एग्जाम्पल लेके चले, एफ ई उसका एटॉमिक नंबर है 26 और इसका कॉन्फ़िगरेशन होगा आर्गन 18 four S two three D six. अब देखो इसकी दो पॉसिबिलिटीज हैं, एक तो हम एफ ई टू प्लस लें, एफ ई थ्री प्लस लें। जब हमने इसमें से एफ ई टू प्लस लिया तो यहाँ पे जो कॉन्फ़िगरेशन होगा three D six, F E three plus लिया तो थ्री डी फाइव। कैसे, तीन प्लस का मतलब तीन गई, दो यहाँ से एक यहाँ से, तो डी फाइव बचा। टू प्लस का मतलब दो यहाँ से गई हैं तो डी सिक्स बचा, नौ यहाँ से डी थ्री फोर फाइव और यहाँ से one two three four five, हाँ इसमें कितने हैं फाइव, तो one two three four five, इसमें कितने six, one two three four five and six. तो अब देखो ये तो अपना क्या है, half filled, exactly half filled. तो और ये जो है ना तो ये क्या है, है हाफ फील्ड है, एग्जैक्टली हाफ फील्ड है, और ना ही कम्प्लीटली फील्ड है। तो जब हमें ऐसे बताना हो तो अपनी कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेबल होगी, तो कौन सी होगी, एफ ई थ्री प्लस होगी। क्यों? क्योंकि इसमें आते ही ये एग्जैक्टली हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन को एक्वायर कर लेता है, इसीलिए जो एफ ई के केस में प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट होगी वो ज़्यादा स्टेबल होगी। तो F E three plus is more stable than Fe2 plus due to exactly half filled configuration. Exactly half filled configuration होने की वजह से जो अपना Fe2 प्लस है, जो अपना Fe है वो टू प्लस में नहीं स्टेबल होता, Fe3 प्लस में ज़्यादा स्टेबल होता है। तो यहाँ पे जो अपना ये क्वेश्चन फोर है वो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे क्वेश्चन फाइव के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching my video.